अगर आपको लगता है कि आपका वक्त सही नहीं चल रहा, आपके हालात बिगड़े हुए हैं, तो आप ये वीडियो पूरा देखिए। ये वीडियो आपके जीने का तरीका बदल देगा। आज मैं बात करने वाला हूँ उस लेडीज़ के बारे में जिसके दो बच्चे भरी जवानी में मौत के मौत की मौत के घाट उतर जाते हैं, जिसके जीवन में जन्म लेते ही परेशानियाँ साथ में ही पैदा होती हैं। उस लेडीज़ के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। आज मैं बात करने वाला हूँ द्रोपदी मुर्मू जी के बारे में, जिनका जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी को उड़ीसा के पिछले जिले मयूरभंज में हुआ था। कहते ना, इनके जन्म लेते ही परेशानियाँ, समस्याएँ इनके साथ जन्म ले गईं। इन्होंने राय रायरंगपुर से अध्यापन का कार्य शुरू करा मुर्मू जी ने। 27 अक्टूबर ये अध्यापन का कार्य कर रही थी, सब कुछ जिंदगी में ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन 28 अक्टूबर 2009 को सुबह 7 बजे एक पास के ही गांव में, पास के ही घर में एकदम से हलचल होती है। वहां पर एक 25 वर्षीय लड़के का मृत शरीर मिलता है। वह लड़का कोई और नहीं बल्कि द्रोपदी मुर्मू जी का लड़का लक्ष्मण राम मुर्मू था। द्रौपदी जी ने यह घटना देखी। द्रौपदी जी तो अपना होश हवास खो बैठी। इतने में वहां के लोगों ने तुरंत लड़के को उठाया और डॉक्टर के पास ले गए कि हो सकता है बच जाए। डॉक्टर ने उसे तुरंत मृत घोषित कर दिया। कहा भैया बहुत देर कर दिया आने में, तुरंत उसको मृत घोषित कर दिया। द्रोपदी मुर्मू जी इस बेटे की मृत्यु से हताश हो गई, अंदर से बिल्कुल टूट चुकी थी। लेकिन फिर भी इन्होंने अपने आप को संभाला, अपने बच्चों को संभाला, अपने पति को संभाला। इन्होंने ऐसी ऐसी परिस्थिति में भी, अब आप सोच सकते हो, इन्होंने अपने ऐसी परिस्थिति में भी अपने परिवार को संभाला, अपना दुख दूर रख दिया, अपने परिवार के साथ रही, परिवार को संभाला और जरा सा भी परिवार को, परिवार का मन व्यथित नहीं होने दिया, खिन्न नहीं होने दिया। लेकिन 2013 यानी कि 4 साल बाद, 2009 में ये घटना होती, 2009 के बाद 4 साल बाद बहुत कम समय में 2013 ईस्वी में इनका दूसरा लड़का भी कार एक्सीडेंट में मर जाता है। ये बिल्कुल अंदर से टूट चुकी थी, अपने दोनों बेटे गंवा चुकी थी। द्रोपदी मुर्मू जी का हर एंगल से, हर प्रकार से, अंदर से अंदर का हिस्सा दुख से भरा था। द्रोपदी मुर्मू जी अपने जीवन में हताश हो चुकी थी, तनावयुक्त रहने लगी। 2013 में यह घटना होने के बाद में इतने पर ही इनके साथ समस्याओं ने पीछा नहीं छोड़ा। 2014 में इनके पति इनके पति का दिल का दौरा पड़ने से, श्यामचरण मुर्मू जी का दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो जाती है। अब बिल्कुल इनके घर में कोई नहीं था। इनकी एक बेटी जो कि बैंक में जॉब करती है वो इनके पास बची थी। इनके पति, इनके दोनों बच्चे सब पाँच साल के अंदर सब कुछ खत्म हो चुका था। द्रोपदी मुर्मू जी बिल्कुल अंदर से टूट चुकी थी। द्रोपदी मुर्मू जी के पास अब सिवा दुख के अलावा और कोई भी साधन नहीं था। किससे कहें अपने दिल की बात, कोई कहने वाला ही नहीं बचा। पांच साल में इतना भारी दुख इनके जीवन में पड़ा, लेकिन फिर भी ऐसी परिस्थिति में द्रोपदी मुर्मू जी ने अपने आप को संभाला, अपनी बेटी को संभाला और इन्होंने उड़ीसा के भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में एक छोटा सा कॉलेज था, वहां पर जाकर के तनाव में रहने लगी, तो वहां पर जाकर के इन्होंने अनेक कार्यक्रमों में भाग लेना शुरू कर दिया। वहां पर अध्यापन का कार्य करने लगी, पढ़ाने लगी। वहां पर इन्होंने अनेक कार्य अनेक कार्यक्रमों में भाग लेना शुरू कर दिया। कहते हैं ना कि जब जीवन में व्यस्त रहो ना तो तनाव, टेंशन, उदासी, गम सब दूर बने रहते हैं। तो द्रोपदी मुर्मू जी ने यही करा। उन्होंने अपने जीवन में बहुत ज़्यादा दुखित हुई, बहुत ज़्यादा। अब आप समझ सकते हो जिसके दो बेटे जवान जा सकते हों, उसका पति चला जाए, एक बेटी बचे, वो कितना दुखित हो सकती। तो द्रोपदी मुर्मू जी राजस्थान के माउंट आबू में ब्रह्म कुमारी नाम का एक संस्थान था, वहां पर जाकर के इन्होंने आध्यात्म का सहारा लिया और इन्होंने उस आध्यात्म से अपना तनाव दूर करा। 2015 से 2021 के बीच इन्होंने इन्हें झारखंड का राज्यपाल बनाया गया। ये झारखंड का राज्यपाल बनी और इन्होंने बहुत अच्छा अपना कार्यकाल व्यतीत करा और 2022 में इन्हें भारत का राष्ट्रपति बनाया गया। कहते ना ये राम रामनाथ कोविंद से जब मिलने गई थी तो शायद रामनाथ जी को ये पता नहीं था कि अगली अगला पद इन्हीं का होगा। उन्होंने इनसे मिला और बात भी करे। रामनाथ कोविंद जी से बहुत प्रभावित हुई। इन्होंने सबसे पहले भाजपा से चुनाव लड़ा। इनका जीवन अत्यंत संघर्षमय रहा। तो इनके जीवन से हमें ये इतनी शिक्षा मिलती है कि परिस्थिति चाहे जो भी हो, हमने हमें अपने आप से नहीं टूटना है। हमें उन परिस्थितियों का डट के सामना करना, उन परिस्थितियों के सामने पहाड़ बन के खड़ा होना। परिस्थिति चाहे छोटी पर परेशानी चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, परिस्थिति चाहे अनुकूल हो चाहे प्रतिकूल हो, हमें उसके सामने किस तरीके से करना ये तो कोई सीखे द्रोपदी मुर्मू जी से। द्रोपदी मुर्मू जी आज जो एक आदिवासी हैं जिन्होंने वो कर दिखाया जिसे लोग कभी अपने सपने भी में भी नहीं सोचते थे। द्रोपदी मुर्मू जी के जीवन से मुझे एक एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि हमें किसी भी परिस्थिति में अपने आप को टूटने नहीं देना चाहिए। इससे बड़ा दुख और द्रोपदी मुर्मू जी के जीवन में क्या हो सकता था। तो आ, आप लोगों ने सुना, आप लोगों ने लास्ट में वही कहूंगा, जीवन में परेशानियां तो बनी ही रहेंगी। जीवन परेशानियों का संगम है।
जिस दिन जीवन से परेशानियां चली जाएंगी उस दिन जीवन खत्म हो जाएगा। तो परेशानियों का जीवन में आना तो एक स्वाभाविक है और हमें उनसे फाइट करना संयम पूर्वक, ना कि परेशान होकर के।